जय हिंद प्यारे बच्चों, मैं ममतेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो सभी दोस्त क्लास के साथ जुड़ेंगे और सब लोग देख रहे होंगे, आज आश्चर्यचकित रह गए होंगे सब लोग। आप सब सभी को राम राम है, राधे राधे है, प्रणाम है, नमस्कार है। सब लोग आश्चर्यचकित हैं कि आज मैं कैसे। तो प्यारे बच्चे, आज आपके नीरज सर को कुछ आवश्यक कार्य लग गया है, जिसके कारण आपकी क्लास डिस्टर्ब ना हो, क्लास की रेगुलरिटी बनी रहे, है ना। तो इसके लिए आज जो है क्लास, आज का प्रैक्टिस सेट हम करा रहे हैं, ठीक है। तो सभी लोग जुड़ जाएंगे क्लास के साथ और सभी दोस्तों को नमस्कार है, प्रणाम है, सुप्रभात है, ठीक है। तो चलिएगा आज के प्रैक्टिस सेट को करते हैं प्यारे बच्चे। इकतीसवां प्रैक्टिस सेट है आप लोगों का। ये तो सबसे पहले आपका कल का गृह कार्य था, यानी कि जो पीछे आपका प्रैक्टिस सेट हुआ है उसका गृह कार्य का प्रश्न है। निर्णय का पर्यायवाची शब्द नहीं है। निर्णय का अगर हम कोई बात कर रहे हैं या किसी से बात कह रहे हैं तो कहते ना है कि भाई जल्दी से निर्णय लो, अर्थात तो फैसला लो, निर्णय लो, फैसला लो, परिणाम, निश्चय या फिर विश्वास। उसने कहा नहीं है। ध्यान रखना, ये वाली बात जरूर पढ़नी है। हाँ या ना में अधिकतर हमारे प्रश्न गलत होते हैं। तो इस प्रश्न का जवाब क्या होगा आपका? विश्वास। तो विश्वास मेरे दोस्त नहीं है, बाकी सब है निश्चय, परिणाम और फैसला निर्णय के पर्यायवाची होते हैं और डी वाला विकल्प एकदम सही है, ठीक है। तो पहला पॉइंट, पहला प्रश्न आपका क्या होगा, क्या कह रहा है? निम्नलिखित वाक्य के रेखांकित शब्द के स्थान पर सर्वोचित विकल्प का चयन करना है हम लोगों को। उसने उपाय किया ताकि परीक्षा उत्तीर्ण कर सके, परिश्रम, सहयोग या तप या फिर मेरे दोस्त अनुष्ठान। तो बताएंगे मेरे दोस्त कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। उसने कहा कि रेखांकित शब्द के स्थान पर सर्वोचित विकल्प बताना, जो इसके स्थान पर इन विकल्पों में से आ जाए। तो आपका उत्तर कौन सा होगा? बिल्कुल सही है। देखो, उसने उपाय किया ताकि परीक्षा उत्तीर्ण कर सके, इसका मतलब सहयोग होगा क्या? सहयोग अर्थात सहायता कर, कर सके। ऐसा करके ले लो कि उसने परिश्रम किया ताकि परीक्षा उत्तीर्ण कर सके। भाई देखो, आप अगर परीक्षा को पास करना चाहते हो तो आपको परिश्रम करना चाहिए। आप अगर परीक्षा को पास करना चाहते हो, परीक्षा को उत्तीर्ण करना चाहते हो, तो प्यारे बच्चे आपको क्या चाहिए? आपको जो है परिश्रम करना चाहिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन में पोल मिल जाएगा आप लोगों को, ठीक है।
अगले प्रश्न में पोल मिल जाएगा वीर आपको। आगे सहयोग है, इसका अर्थ होता है सहायता। इसका अर्थ क्या होता है वीर आपका? सहायता। तप करोगे, तप करोगे क्या? अनुष्ठान का मतलब होता है मेरे दोस्त नियम पूर्वक, इसका मतलब होता है नियम पूर्वक, नियम पूर्वक आरंभ करना, नियम पूर्वक आरंभ करना अनुष्ठान का अर्थ होता है। तो विकल्प कौन सा सही हमारा? ए वाला। नेक्स्ट है दूसरा प्रश्न, डंके की रिक्त स्थान पर कहना। तो उक्त मुहावरे में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित शब्द द्वारा करनी है। टंकार, चोट या मार या फिर आवाज। बताओ मेरे दोस्त क्या होगा, बताओ जल्दी से क्या होगा आप लोगों का। डंके की रिक्त स्थान पर कहना, टंकार पर कहना या फिर चोट पर कहना या फिर मार पर कहना या फिर मेरे दोस्त आवाज पर कहना। तो देखो जितने भी विद्यार्थियों का उत्तर विकल्प बी है, डंके की चोट पर कहना, इसका मतलब होता है डंके की चोट पर कहना, इसका मतलब होता है स्पष्ट घोषणा करना। क्या होता है वीर? इसका मतलब होता है आपका स्पष्ट घोषणा करना। यानी कि मान लो अगर हमें पता है कि जो कोई, अगर कोई बात हो गई है ना, और अगर कोई बात हो गई है और हमें हमें पता कि वो बात बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा आपकी बात को गलत ठहरा रहा, तो आप इसे कहते हैं कि मैंने अपनी बात को डंके की चोट पर कहा, अर्थात स्पष्ट घोषणा करना। ये वाली बात बिल्कुल सही और सटीक है। आवाज सही नहीं होगा, मार सही नहीं होगा और टंकार भी सही नहीं होगा। नेक्स्ट आगे देखो, अगला पॉइंट कह रहा चक्की के दो पार्टों में कोई सबूत नहीं बचता। तो प्यारे बच्चों इस वाक्य में के निम्न में से किस शब्द में वर्तनी की अशुद्धि बतानी, यानी कि कौन सा ऐसा है कि जिसमें वर्तनी की अशुद्धि आप लोगों को दे रखी है। इस प्रश्न का जवाब आपका क्या होगा? बचता या सबूत या फिर चक्की या फिर पाटो। तो कौन सा विकल्प सही और सटीक होगा, बताएंगे जल्दी से कौन सा विकल्प सही होगा। तो पोल में अधिकतर विद्यार्थियों का उत्तर आ रहा है बी वाला। अधिकतर पोल में जो है अधिकतर विद्यार्थियों का उत्तर आ रहा है बी वाला। तो देखो उसने कहा कि चक्की के दो पार्टों में कोई सबूत नहीं बचता। आपने एक कहावत भी सुनी होगी, चलती चक्की देखकर, चलती चक्की देखकर दिया कबीरा रोए, चलती चक्की देखकर दिया कबीरा रोए, और दो पाटन के बीच में साबुत बचाना कोई, दो पाटन के बीच में साबुत बचाना कोई। तो मेरे दोस्त ये सबूत नहीं साबुत हो जाएगा। अर्थात आप एक बात बताओ, जब चक्की चलाओगे और चक्की के दो पार्ट होते हैं, उन दो पार्टों के बीच में आप अनाज को रखोगे और उसको घुमाओगे तो क्या अनाज साबुत बचेगा? नहीं, वो तो पिस जाएगा। अर्थात साबुत विकल्प आपका बिल्कुल सही और सटीक है, अर्थात अशुद्धि सबूत शब्द में थी, इसके स्थान पर क्या होगा? साबुत होगा। नेक्स्ट है पंजाब रिक्त स्थान है। उपर्युक्त वाक्य में रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त विकल्प हम लोगों को निम्न में से क्या होगा, इसमें बताना कौन सा विकल्प सही और सटीक होगा। कौन सा विकल्प मेरे दोस्त सही और सटीक होगा? इस प्रश्न का उत्तर बताओ। बिल्कुल सही है। देखो वीरो, यहां ध्यान दो, उसने कहा पंजाब। पंजाब का मतलब होता है, पंजाब को पंजाब इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर पांच नदियों का संगम होता है, पांच नदियों का मिलाप होता है। तो पांच संतों का तो नहीं होगा, धर्मों का भी नहीं होगा, ऋषियों का भी नहीं होगा, कौन सा विकल्प होगा? पंजाब से अभिप्राय है पांच नदियों की धरती से है। किससे है? पांच नदियों की धरती से। जितने भी विद्यार्थियों का विकल्प ए था उनका बिल्कुल सही और सटीक है। आगे आ जाओ। अनुचित बात के लिए आग्रह, अनुचित बात के लिए आग्रह वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है, कौन सा विकल्प होगा? दुराग्रह होगा या दुराग्रही होगा या फिर सत्याग्रह होगा या फिर दुस्साहस होगा? कौन सा विकल्प सही और सटीक हो जाएगा? अनुचित बात के लिए मेरे दोस्त बताना है आग्रह, वाक्यांश के लिए एक शब्द। बिल्कुल बहुत बढ़िया, ए विकल्प। आधे से ज्यादा विद्यार्थियों का ए विकल्प आ रहा। सत्याग्रह तो भैया सत्य के लिए आग्रह होता, और दुस्साहस उसको कहते हैं कि जुर्रत, कहते ना है कि तेरी ये हिम्मत, तेरी ये जुर्रत कि तूने ऐसा साहस किया, दुस्साहस किया, है ना, ये भी नहीं होगा। और दुराग्रही का मतलब जो होता है मेरे वीर, वो कहते हैं हम जो बिना उचित या अनुचित विचार विचार के अपनी पर अड़ने वाला, यानी कि अपनी बातों पर अड़ने वाला, बिना उचित और अनुचित विचार किए अपनी बातों पर अड़ने वाला, उसको कहते हैं दुराग्रही। लेकिन दुराग्रह उसको कहते हैं जो केवल और केवल अनुचित बात के लिए आग्रह करता। यह है उचित और अनुचित दोनों बातों के लिए, और यह है केवल अनुचित बात के लिए। इतना ध्यान रखना, ठीक है वीर, इतना ही ध्यान रखना हम लोगों को। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखो, कह रहा कि घाव पर नमक क्या होगा? रगड़ना होगा, मलना होगा, डालना होगा या फिर छिड़कना होगा? क्या होगा मेरे दोस्त बताओ। रिक्त स्थान के लिए सही विकल्प बताना है आप लोगों को, कौन सा विकल्प आपका सही हो जाएगा? घाव पर नमक। तो मेरे दोस्त देखो, उपरोक्त मुहावरे के रिक्त स्थान को भरना है। क्या रगड़ना हो जाएगा? नहीं। क्या मलना हो जाएगा? नहीं। क्या डालना हो जाएगा? नहीं। तो क्या होगा वीर? छिड़कना हो जाएगा। यानी कि उसने बोला है कि घाव पर नमक छिड़कना, कहते ना है अगर किसी के साथ कोई घटना घट जाती है और आप जाकर के उसको और चिढ़ाने के लिए कुछ कह दो तो कहते ना क्यों घाव पर नमक छिड़क रहा उसके, अर्थात कहने का मतलब है दुखी को और दुखी करना, दुखी व्यक्ति को, दुखी को और दुखी करना, दुखी को और दुखी करना, इसे ही कहते हैं मेरे वीर क्या, घाव पर नमक छिड़कना। नेक्स्ट है आगे, निम्न में से कौन सा शब्द समूह बादल, बादल का पर्यायवाची है, यह बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूह ऐसा है जो बादल का पर्यायवाची है? अब हमें बादल का पर्यायवाची ढूंढना है, कौन सा होगा। अब हमें बादल का पर्यायवाची ढूंढना है, कौन सा होगा। देखो किसी का बी है, किसी का डी है, और छिहत्तर प्रतिशत विद्यार्थियों का जो है वो डी उत्तर है, फोर विकल्प है। चलिए देख लो। अब अगर मैं गिरी की बात करूं तो देखो ये वाला जो गिरी होता है इसका अर्थ होता है वीर आप लोगों का क्या, इसका अर्थ होता है आप लोगों का बीज। गिरी किसको कहते हैं? बीज को। और अगर आपसे पूछा जाए ये वाला गिरी जिस पर छोटी की मात्रा लगती है तो इसका अर्थ होता है आप लोगों का वीर पर्वत। ध्यान रखना दोनों बातों को। आर्द्र का अर्थ होता है नमी, अर्थात हम कह सकते हैं गीला, चाहो तो गीला कह सकते हो, ठीक है। नग जो बोलते हैं ये मेरे दोस्त पर्वत का पर्यायवाची होता है। नग जो होता है मेरे दोस्त ये पर्वत का पर्यायवाची होता है, और जलधर जो होता है ये बादल का पर्यायवाची होता है। दोनों विकल्प बताने हमें, शब्द समूह को बताना, तो ये देखो यहां पर अलग हो गए। क्षणदा की बात करूंगा तो क्षणदा रात का पर्यायवाची होता है, रात्रि का सरवरी का पर्यायवाची होता है। जलधर को मैंने अभी आपको बताया बादल का पर्यायवाची होता है। जल कौन धरता है? बादल ही धरता है, उसको ही कहते हैं। नेक्स्ट आगे देखो, इसके बाद आता है जलद और नीरद। जलद और नीरद, और एक आता है आप लोगों का क्या मेरे दोस्त, मेघ। किसके पर्यायवाची होते हैं? ये सब बादल के पर्यायवाची होते हैं। ये सब किसके पर्यायवाची होते हैं वीर? ये सब बादल के पर्यायवाची होते हैं। इतनी बात सबकी समझ में आ गई होगी, एकदम शानदार और एकदम सटीक तरीके से। भैया नीरज सर वाले मेरे वीर, मैं आपको बता दूं सत्य बात क्या है। सत्य बात यही है कि नीरज सर जो हैं अपने भांजे का, उनके भांजे का दिल्ली पुलिस का मेडिकल है, तो वो वहां पर गए हैं, आवश्यक कार्य है मेरे वीर, तो इसीलिए अब मामा है तो भैया जाना तो पड़ेगा ही, है ना। तो वो वहां गए हैं, आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो ताकि, तो उन्होंने हमसे बोल दिया कि क्लास ले लीजिए, ठीक है भैया, तो परेशान ना हो कोई भी, कल से वही क्लास लेंगे। आगे आ जाओ, निम्न वाक्यांश के लिए उपयुक्त एक शब्द का चयन विकल्पों में से करना है आप लोगों को। कुछ विद्यार्थी मुझे जानते होंगे और कुछ विद्यार्थी पहली बार क्लास, मतलब पहली बार देख रहे होंगे मुझे, है ना। ठीक है भैया, कोई बात ना।
आगे देखो, भविष्य में होने वाला, इसको क्या कहेंगे वीर, इसका उत्तर बताओ। भविष्य में होने वाले के लिए एक शब्द बताना मेरे शेर, क्या होगा जल्दी से, ठीक है, इसका उत्तर बताओ। गजब। देखो मेरे दोस्त, एक बात तो बता दूं आप लोगों को, भविष्य में होने वाला क्या होता है आप लोगों का। देखो यहां पर दिया है क्रेता। क्रेता किसको कहते हैं? खरीदार को कहते हैं, खरीदने वाला चाहो ऐसे कह दो, खरीदने वाला होता है, खरीदने वाले को कहते हैं क्रेता। क्रेता किसको कहते हैं? खरीदने वाले को कहते हैं। और अपूर्व उसको कहते हैं जो अनूठा होता, कहते ना ये तो बिल्कुल अनूठा है। और वक्ता मेरे दोस्त बोलने वाला होता है, वक्ता जो होता है बोलने वाला होता है। और एक आता है भविष्य में होने वाला, तो भविष्य का मतलब क्या होता है? कार्य का या क्रिया का। भविष्य का मतलब है क्रिया का, क्रिया का आने वाले समय में होना, क्रिया का या कार्य का आने वाले समय में होना, आने वाले समय, आने वाले समय में होना, क्रिया का आने वाले समय में होना, यही क्या कहलाता है मेरे दोस्त? भावी या फिर भविष्य कहते हैं। पॉइंट है, क्लियर है मेरे शेर? इतनी बात यहां तक एकदम समझ में आ गई होगी, इतनी बात एकदम क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट है, आगे अगर बढ़ते हैं हम अगले पॉइंट पर, कह रहे हैं कि निम्नलिखित विकल्पों में से किस एक वाक्य में सर्वनाम के प्रयोग संबंधी अशुद्धि बतानी है आप लोगों को, क्या होगी? सर्वनाम से संबंधी अशुद्धि आप लोगों को बतानी है, क्या होगी आपको बतानी है जल्दी से। अब सर्वनाम संबंधी अशुद्धि आप लोगों को बतानी, वीर बताना जल्दी से, कौन सा विकल्प ऐसा है जो गलत है, जो गलत है। स्पीड बढ़ा लो अपनी, सब स्पीड बढ़ा लो जो सब अपनी, बिल्कुल बहुत बढ़िया। देखो भैया, जो कुछ मेरा है वह सब आपका है, ये मेरे पिताजी हैं। मोहन तुम आकर क्षमा मांगेगा, मोहन तुम आकर, नहीं भाई, यही विकल्प बिल्कुल त्रुटि है, इसी विकल्प में त्रुटि है। उसने कहा सर्वनाम संबंधी, तो सर्वनाम किसे कहते हैं? सबसे पहले तो हमें पता ये होना चाहिए। सर्वनाम की परिभाषा बनेगी कि जिन शब्दों का प्रयोग या जिन शब्दों को, जिन शब्दों को संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त करते हैं, संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त करते हैं, प्रयुक्त करते हैं। आप कहोगे सर कैसे संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त कर देंगे हम, है ना? तो देखो, जैसे मैं कोई उदाहरण दे दूं आप लोगों को, मैंने एक उदाहरण दे दिया, मैंने कहा मोहन, मोहन बाजार गया, मोहन बाजार गया, मोहन ने, या ऐसे करके लिख दूं, और और मोहन ने, मोहन ने कपड़े खरीदे, मोहन ने कपड़े खरीदे। अब आप एक बात को नोट करो यहां पर, क्या है बात? उसने कहा कि सर्वनाम जिन शब्दों के, जिन शब्दों को संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त करते हैं उसे हम क्या कहते हैं वीर? उसको हम सर्वनाम कहते हैं। अब यहां पर संज्ञा शब्द क्या आ गई भैया? मोहन आ गई। यहां पर क्या आ गई? मोहन आ गई। अब इसके स्थान पर हम लोगों को क्या करना है मेरे दोस्त? अब इसके स्थान पर हम लोगों को सर्वनाम प्रयुक्त करना कि जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं। तो यहां मोहन है, मोहन बाजार गया, और भैया इस मोहन के स्थान पर, इस मोहन के स्थान पर मैं क्या कर दूंगा? मोहन बाजार गया और उसने, और उसने कपड़े खरीदे। अब एक बात बताओ, इस उसने का प्रयोग किसके लिए हुआ? जी संज्ञा के लिए हुआ, अर्थात संज्ञा के स्थान पर प्रयोग हुआ। तो ये उसने जो शब्द है ये क्या कहलाएगा आपका? सर्वनाम। जो आपकी परिभाषा है वो आपकी सिद्ध हो गई। लेकिन हमसे जो प्रश्न पूछा था, मोहन तुम आकर क्षमा मांगेगा, मोहन तुमसे आकर क्षमा मांगेगा, तुम के स्थान पर क्या हो जाएगा वीर? मोहन तुमसे, मोहन तुमसे आकर क्षमा मांगेगा। विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? विकल्प सी वाला एकदम सही और एकदम सटीक, एकदम जबरदस्त हो जाएगा। ठीक है वीर, क्लियर है इतनी बात यहां तक? चलिए बहुत अच्छी बात है। आगे देखो अगला पॉइंट, बाकी सब विकल्प सही हैं, बाकी सभी विकल्प जितने हैं वो सब सही हैं एकदम, कोई दिक्कत नहीं है उनमें। आगे दिया है कि निम्नलिखित शब्द के सही पर्यायवाची शब्द का चयन करना है हम लोगों को, विकल्पों में से करना है। तो करिएगा, समुद्र का व्याल है, सरिता है, शार्दूल है या फिर पयोनिधि है। तो बताओ कौन सा विकल्प सही और सटीक हो जाएगा आप लोगों का? कौन सा विकल्प सही और सटीक हो जाएगा आप लोगों का? स्पीड से बताओ। समुद्र की बात हो रही है वीर, गजब। देखो किसी का सी है किसी का डी है, लेकिन मैं बता दूं आप लोगों को, अगर मैं समुद्र की बात करता हूं तब तो देखो समुद्र का पर्यायवाची हमसे पूछा तो समुद्र का पर्यायवाची क्या होता है? पयोनिधि होता है। और अगर मैं बात करूं तो सागर भी हम कहते हैं भैया, सागर भी हम कहते हैं इसको, पयोधि भी हम कहते हैं इसको, है ना, उदधि भी हम इसको कहते हैं, उदधि भी हम किसको कहते हैं? समुद्र को कहते हैं। पाराबार भी हम किसको कहते हैं वीर? समुद्र को कहते हैं। और क्या मेरे दोस्त, वारिधि, वारिधि भी हम किसको कहते हैं वीर? समुद्र को ही कहते हैं। जलधि भी हम किसको कहते हैं? समुद्र को कहते हैं। इतनी बात सबकी समझ में आ गई होगी। अगर मैं बात करता हूं शार्दूल की, तो शार्दूल का मतलब होता शेर। क्या होता भैया?
शेर। शार्दुल किसको कहते हैं? शेर को कहते हैं। और किसको कहते हैं? नाहर को कहते हैं, नाहर को कहते हैं। सिंह को कहते हैं। किसको कहते हैं? सिंह को कहते हैं। वनराज एक आता है आप लोगों का क्या? वन राज आता है मेरे दोस्त। केसरी आता है आप लोगों का, केसरी भी शेर को कहते हैं। और सरिता जो होता है ये नदी का पर्यायवाची होता है, तटीनी का पर्यायवाची होता है, नदी का और तटीनी का पर्यायवाची होता है। और नेक्स्ट आता ब्याल। ब्याल बोलते हैं मेरे दोस्त हम किसको? सर्प को बोलते हैं, सांप को बोलते हैं, उरग को बोलते हैं, उरग, उरग को बोलते हैं। और किसको बोलते हैं मेरे दोस्त? एक आता भुजंग। क्या आता वीर? एक आता है आप लोगों का भुजंग। और विष भी तो धरता ये, ये क्या धरता अपने पास? विष। विष किसको बोलते हैं? जहर। विष किसको बोलते हैं वीर? जहर को बोलते हैं। तो क्या हो गया हमारा उत्तर? क्या हो गया? समुद्र का। समुद्र का हो गया हमारा पयोनिधि। पयोनिधि अर्थात पानी का, पानी को रखने वाला, पानी को धारण करने वाला, जिसके पास ज्यादा पानी होता। और सागर भैया समुद्र तो अपने आप में अथाह होता ही है, आप लोग भी जानते हो इस चीज को। ठीक है, क्लियर है, अच्छी बात है। आगे बढ़ेंगे अगले पॉइंट पर। आ, आज की कथा को ध्यान से सुननी चाहिए। इस वाक्य में अशुद्ध शब्द बताना वीर क्या होगा? इस वाक्य में मेरे शेर अशुद्ध शब्द बताना चाहिए या ध्यान या कथा या फिर सुननी, कौन सा विकल्प सही होगा? कौन सा विकल्प सही होगा वीर? इसका उत्तर बताना। बहुत बढ़िया। देखो आप आराम से एकदम ध्यान से समझो क्या बोला है उसने कि आज की कथा को ध्यान से सुननी चाहिए। भाई अगर ध्यान शब्द यहां पर पुल्लिंग है तो क्रिया भी तो पुल्लिंग रखोगे या ना रखोगे? बताओ, रखोगे या ना रखोगे? ध्यान, मैंने ध्यान से सुना, मैंने ध्यान से सुना, ध्यान रखा करो। तो भैया यहां पर सुननी के स्थान पर क्या हो जाएगा? सुनना चाहिए। क्या होगा वीर? सुनना चाहिए। बात समझ में आ गई? आज की कथा को ध्यान से सुनना चाहिए। पॉइंट है एकदम एकदम जबरदस्त तरीके से बात। भैया बफ तो नहीं हो रहा है, एकदम सही है यहां से एकदम क्लास। बफ हो रही क्या? बफ नहीं हो रही वीर, एकदम सटीक चल रही क्लास, कोई दिक्कत नहीं है यहां पर। आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य बताना है। मोहन बहुत माधव छात्रा है, मोहन बहुत मेधाव छात्र है, मोहन बहुत मेधावी छात्र है, मोहन बहुत मेधावी छात्र है। इसका उत्तर बताना क्या होगा?
देखो मेरे वीर, माधव कोई शब्द नहीं होता, मेधावी भी कोई शब्द नहीं होता, मेधावी होता है लेकिन यहां बहुत गलत है, ठीक है। लेकिन विकल्प कौन सा सही है मेरे दोस्त? मोहन बहुत मेधावी छात्र है। मेधावी का अर्थ होता है ज्ञानी, ज्ञानी कह दो आप, या फिर कह सकते हो तीव्र बुद्धि वाला, या फिर आप क्या कह सकते हो वीर, तीव्र बुद्धि वाला, तीव्र बुद्धि वाला आप लोग कह सकते हो। तीव्र मतलब तेज बुद्धि वाला, उसको कहते हैं क्या मेरे दोस्त? मोहन बहुत मेधावी छात्र है। That's all. आगे बढ़ेंगे अगले पॉइंट पर। क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से उस वाक्य का चयन करना है जिसमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम का शुद्ध प्रयोग किया गया है, ये बताना। अगला पॉइंट कह रहा है कि निम्नलिखित में से उस सर्वनाम का चयन करना अर्थात अनिश्चयवाचक सर्वनाम का, भाई जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता, पॉइंट नोट करो, जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता उसको अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। अनिश्चय का मतलब होगा जिसकी निश्चितता का बोध ना हो। यह कार्य कुछ नहीं कर सकता, यह कार्य कुछ नहीं कर सकता, मेरी समझ में कोई ना कोई नहीं आ रहा है। आप कोई हैं जो दुखी होकर मन में भटक रहे हैं, दुखी होकर वन में भटक रहे हैं, कोई हैं भैया, सेंटेंस ही गलत प्रयोग है सारे। आगे है, आपने तो मेरी बात का कुछ का कुछ अर्थ निकाल दिया, आपने तो मेरी बात का कुछ का कुछ अर्थ निकाल दिया। सिक्सटी प्रतिशत, छियासठ प्रतिशत हो गए। अब छियासठ प्रतिशत विद्यार्थियों ने उत्तर डी दिया है, छियासठ प्रतिशत विद्यार्थियों ने उत्तर डी दिया है। नेक्स्ट आगे देखो अगला पॉइंट कह रहा है कि निम्नलिखित में से युद्ध, युद्ध के लिए समानार्थी शब्द नहीं है। ये जरूर पढ़ ले करो भैया, नहीं वाली बात जरूर पढ़ ले करो, ना है या हाँ है। कभी तुम उत्तर दे बैठो हाँ का है और वो पूछ रहा ना का, और आप कोशिश कर रहे हो उत्तर लेने की हाँ वाली, तो भैया ये तो गलत बात है तुम्हारी बिल्कुल, क्योंकि वो तो अपने हिसाब से ही उत्तर देगा आपको। ठीक है, उसने कहा नहीं है भाई, युद्ध की बात, युद्ध में संग्राम, समर, रण, लेकिन सहचर का मतलब होता है साथ चलने वाला। क्या बोलेंगे? साथ, साथ चलने वाला होगा मेरे दोस्त, साथ चलने वाला होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या कह रहा आपका, वह व्यक्ति उनका अनुचर है, उक्त वाक्य में प्रयुक्त अनुचर, अनुचर शब्द की बात हुई है, के स्थान पर उसके समानार्थी शब्द का प्रयोग निम्न में से किस वाक्य में नहीं किया गया है। इस प्रश्न का जवाब आप लोगों को देना है। क्या विकल्प आप लोगों का सही हो जाएगा, यही बात आपको बतानी है। तो बताएंगे जल्दी से भी, यही बात आप लोगों को बतानी है, जल्दी से बताएंगे एकदम स्पीड से। बढ़िया, बपोरी भाई, बप हो रही है, रिफ्रेश करो।
इसका उत्तर देंगे मेरे वीर। ये वाली बात पता होनी चाहिए। अनुचर बोलते हैं पीछे पीछे चलने वाला, नौकर को बोलते हैं। तो मेरे दोस्त वह व्यक्ति उनका चाकर है, नौकर है, यानी कि वह व्यक्ति उनका नौकर है, ये भी सही है। वह व्यक्ति उनका सेवक है, नौकर का ही पर्यायवाची होता। उसने कहा प्रयोग में निम्न में से किस वाक्य में नहीं किया गया है। यहां पर नहीं की बात आ गई तो वीर एक बात का विशेष ध्यान रखना है, वह व्यक्ति उनका निर्जर है, निर्जर है। निर्जर का अर्थ होता है वीर देवता। निर्जर का अर्थ क्या होता है? देवता। तो देवता थोड़ी होगा भाई, वह व्यक्ति उनका देवता है। विकल्प ए वाला जितने छात्रों का है उनका बिल्कुल सही है, सटीक है, जबरदस्त है, बढ़िया है, गजब है। ठीक है वीर, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अब देखो तुम्हारे पंद्रह प्रश्न तो थे आपके टॉपिक से, तो पंद्रह में से आपका कितना स्कोर रहा ये जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट अब आता है आप लोगों का क्या, गद्यांश, इसको पढ़ करके उत्तर बताना है आप सबको। तो देखो पहला क्या है, भारतीय मनीषा ने जिस प्रकार संतोष करने के लिए हमें सीख दी है, उसी तरह सोलह का उत्तर बताना। इसमें देख के रिक्त स्थान के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द इनमें से कौन सा होगा? असंतोष, लालच, प्रेम, गुस्सा। उसी तरह असंतोष करने के लिए भी कहा है, उसी तरह लालच करने के लिए भी कहा, उसी तरह प्रेम करने के लिए भी कहा, उसी तरह गुस्सा करने के लिए भी कहा। तो कौन सा विकल्प सही होगा आपका? कौन सा विकल्प सही होगा इस प्रश्न का जवाब बताओ। प्रश्न नंबर सोलह का उत्तर बताओ, प्रश्न नंबर सोलह का उत्तर बताओ वीर। देखो आसान है, एकदम इजी है भाई। देखो भारतीय मनीषा ने जिस प्रकार संतोष करने के लिए हमें सीख दी है, उसी तरह असंतोष, उसी तरह असंतोष करने की सलाह भी तो दी होगी, असंतोष करने के लिए भी तो कहा होगा। मान लो अगर हमारे पास दो रुपए हैं, है ना, अगर हमारे पास दो रुपए हैं तो हम उस दो रुपए में ही संतुष्ट हैं, है ना, तो वो संतोष करने की सीख दे दी। अब एक बात बताओ, जब संतोष है तो असंतोष भी होगा, जब संतोष है तो असंतोष भी होगा। लालच तो होने से रहा, प्रेम तो होने से रहा, गुस्सा तो होने से रहा, उसी तरह किसके लिए कहा है? असंतोष करने के लिए भी कहा है। तो यहां पर क्या जाएगा विकल्प में? असंतोष। विकल्प में क्या जाएगा? असंतोष। ठीक है, संतोष का विलोम हो गया असंतोष। ठीक है वीर, क्लियर। आगे अगला पॉइंट सत्रह नंबर क्या कह रहा? सत्रह नंबर कह रहा जी, आगे आगे पढ़ते हैं। कहा है, ये वाली बात तो हो गई पूरी एकदम, ये वाली बात यहां पर पूरी हो गई। नेक्स्ट है, चाणक्य के अनुसार हमें इन तीन उपक्रमों में संतोष नहीं करना चाहिए। एक तो है त्रिषु नैव कर्तव्य विद्यायाम जपे दानयो, मतलब विद्यार्जन में कभी संतोष नहीं करना चाहिए कि बस बहुत ज्ञान, बहुत ज्ञान प्रदान कर लिया, अर्जित कर लिया, इकट्ठा कर लिया, दान कर लिया, क्या होगा। तो मेरे दोस्त बताओ, कर लिया। इसी तरह जप और दान करने में भी इसका उत्तर बताओ, प्रश्न नंबर सोलह का, सत्रह का उत्तर, सॉरी बिल्कुल सही है। देखो उसने कहा है कि ध्यान से देखो, त्रिषु नैव कर्तव्य है विद्यायाम जपे दानयो, अर्थात विद्या अर्जन में, विद्या को अगर हमें सीखना है, विद्या का हमें अर्जन करना है, तो कभी संतोष नहीं करना चाहिए। विद्या को सीखने के लिए कभी भी संतोष नहीं करना चाहिए, है ना, कि बस बहुत ज्ञान हो गया आज के लिए बस इतना ही। जैसे कह दो ना तुम कि आज के लिए बस इतना ही गुरुजी, बस इतना ही रहने दो, आगे को मत करो। तो ध्यान रखो हमेशा विद्या अर्जन के लिए, विद्या को सीखने के लिए कभी भी कभी भी संतोष नहीं करना चाहिए कि बस बहुत ज्ञान अर्जित कर लिया। बहुत ज्ञान मेरे दोस्त क्या कर लिया, अर्जित कर लिया। अर्जित विकल्प एकदम ऑथेंटिक, एकदम सटीक है, एकदम ऑथेंटिक, एकदम सटीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न कह रहा है, अगला प्रश्न कह रहा है आप लोगों का कि नहीं करना चाहिए। वैसे वैसे संतोष करने के लिए, वैसे संतोष करने के लिए तो कहा गया है, जब आवे संतोष धन सब धन धुरी समान। जब आवे संतोष धन तो सब धन धुरी समान, सब कुछ समान दिखता है। आगे देखो, जो हाँ यहां पर जप कर लिया, इसी तरह सॉरी ये वाला है, बहुत ज्ञान अर्जित कर लिया। इसी तरह जप और दान करने में भी क्या नहीं करना चाहिए, कम गुस्सा अधिक संतोष। तो बताओ, इसी तरह जप और दान करने में भी संतोष नहीं करना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए वीर? बिल्कुल सही बात है, डी वाला। इसी तरह किसमें मेरे दोस्त संतोष नहीं करना चाहिए। वैसे संतोष करने के लिए तो कहा गया है, जब आवे संतोष धन सब धन धुरी समान, हमें जो प्राप्त हो उसी में ही संतोष करना चाहिए। साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा न रहूं, मैं भी भूखा न रहूं। आगे है साधु न भूखा जाए। क्या होगा वीर? देखो क्या कहा, हमें जो प्राप्त हो उसमें ही संतोष करना चाहिए, यानी कि जो हमें प्राप्त हो उसमें हमें संतुष्ट रहना चाहिए, उसमें हमें संतोष प्राप्त कर लेना चाहिए।
साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, साईं इतना दीजिए जिसमें सारा कुटुंब समा जाए, मतलब सबका भला हो जाए। मैं भी भूखा न रहूं और साधु भी भूखा ना जाए। एक तो मैं मेरे दोस्त भूखा ना रहूं और दूसरा भी भूखा ना जाए, कोई और अगर मेरे घर पर आए, मेरे दर पर आए तो वो भी भूखा ना जाए। तो मेरे दोस्त यहां पर क्या आ जाएगा, साधु विकल्प बिल्कुल सही और सटीक हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये हो गया। आगे देखो, रिक्त स्थान के लिए सर्वाधिक उपयुक्त बताना है आप लोगों का। आगे दिया है क्या, आज के मनुष्य की, आज के मनुष्य की सांसारिकता में बढ़ती लिप्तता, वैश्विक बाजारवाद और भौतिकता की चकाचौंध के कारण संत्रास, कुंठा और असंतोष दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इसी असंतोष को दूर करने के लिए संतोषी बनना, 20 का उत्तर बताना है क्या होगा, आवश्यक है, बी बी नहीं, अधिक और कम, कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। उसने कहा संतोषी बनना क्या होगा आपका विकल्प, बिल्कुल सही है। संतोषी बनना क्या होगा मेरे दोस्त, आवश्यक। क्या होगा, आवश्यक होता है या हो गया है। तो प्यारे वीर, आपका जो है 20 प्रश्न थे आप लोगों के, इन 20 प्रश्नों में से आपका कितना स्कोर रहा आज के सेशन में कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और भैया अरुण ने परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाली होने के लिए बहुत परिश्रम किया। तो मेरे दोस्त रेखांकित शब्द है, ये पूरा रेखांकित है, है ना। इस वाक्यांश के लिए सही मुहावरा बताना, जान पर खेलना, लोहे के चने चबाना, या एड़ी चोटी का जोर लगाना, या फिर मेरे दोस्त लुटिया डुबाना, या फिर क्या होगा लुटिया डुबाना। तो आपको इसका उत्तर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा, ठीक है। और बाकी कल की कक्षा आपके नीरज सर वापस लेंगे। आज आपकी क्लास जो है मेरे दोस्त ना रुके और कंटिन्यू चलती रहे तैयारी आपका, क्योंकि आपको पता है आपका समय बहुत ज़्यादा कीमती है, इसीलिए नीरज सर ने ये निर्णय लिया। उनके निर्णय के लिए भी आप लोग बहुत धन्यवाद दीजिएगा, ताकि आपकी तैयारी पर मेरे दोस्त प्रभाव ना पड़े। ठीक है, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।